हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Vishal Gautam 783 पर। आज है 14 July 2023 और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 14 July 2023 के daily current affairs के कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहने वाली है। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी ऑल पे प्रेस कर लीजिए ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आप उस वीडियो को देख पाएँ। आज की इस वीडियो की PDF फाइल आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो आप पूरा वीडियो को ध्यान से देखिए और वीडियो के लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन भी पूछूंगा, उस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। तो चलिए चलते हैं अपने टॉपिक की ओर। पहला क्वेश्चन है, 2023 में प्रतिष्ठित लोकमान्य तिलक पुरस्कार से किसे सम्मानित किया जाएगा? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी द्रौपदी मुर्मू। तो 2023 में प्रतिष्ठित लोकमान्य तिलक पुरस्कार से राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी को सम्मानित किया जाएगा। लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार तिलक स्मारक मंदिर ट्रस्ट द्वारा प्रदान किया जाने वाला एक राष्ट्रीय पुरस्कार है और यह प्रतिष्ठित पुरस्कार ट्रस्ट द्वारा प्रतिवर्ष बाल गंगाधर तिलक की पुण्यतिथि के अवसर पर प्रदान किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान यानी आईआईटी मद्रास जांजीबार परिसर की पहली महिला निदेशक कौन बनी है? और इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए प्रीति अगलायम। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये हैं प्रीति अगलायम और यही भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान यानी आईआईटी मद्रास जांजीबार परिसर की पहली महिला निदेशक बनी हैं। आईआईटी मद्रास अंतर्राष्ट्रीय परिसर शुरू करने वाला भारत का पहला आईआईटी बन गया है, जो तंजानिया के जांजीबार में बन रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फोर्ब्स 2023 की 100 सबसे अमीर सेल्फ मेड महिलाओं की सूची में किन भारतीय मूल की महिलाओं को शामिल किया गया है? तो फोर्ब्स 2023 की 100 सबसे अमीर सेल्फ मेड महिलाओं की सूची में भारतीय मूल की महिलाएं इंदिरा नूई, जयश्री उल्लाह, नेहा नरखेड़े और नीरज सेठी, इन चारों महिलाओं को शामिल किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ई उपर्युक्त सभी।
इन चारों को अमेरिका के 100 सबसे सफल इंटरप्रेन्योर, एग्जीक्यूटिव और इंटरनेयर की लिस्ट में नामित किया गया है, जिनकी कुल संपत्ति रिकॉर्ड 124 अरब डॉलर है। इस सूची में भारतीय मूल की महिलाओं का स्थान है। जयश्री उल्ला पंद्रहवें स्थान पर हैं, नीरजा सेठी पच्चीसवें और नेहा नरखेड़े पचासवें स्थान पर हैं और इंदिरा नूई सतहत्तरवें स्थान पर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय टेनिस महासंघ के सर्वोच्च सम्मान फिलिप चैटरियर पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? और इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी जस्टिन हेनिन। तो अंतर्राष्ट्रीय टेनिस महासंघ के सर्वोच्च सम्मान फिलिप चैटरियर पुरस्कार 2023 से जस्टिन हेनिन को सम्मानित किया गया है। और यह क्वेश्चन मैंने एक या दो दिन पहले भी एक वीडियो में आपसे पूछा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिश्वत विरोधी प्रबंधन प्रणाली सर्टिफिकेट प्राप्त करने वाला भारत का पहला केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र उद्यम कौन सा बन गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी ONGC। तो रिश्वत विरोधी प्रबंधन प्रणाली सर्टिफिकेट प्राप्त करने वाला भारत का पहला केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र उद्यम ONGC बना है। यह सर्टिफिकेट अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता प्राप्त सर्टिफिकेट बॉडी इंटरसर्ट USA द्वारा प्रदान किया गया है। अब ONGC का पूरा नाम है oil and natural gas corporation. इसकी स्थापना कब हुई थी? 14 अगस्त 1956 को। और ONGC का मुख्यालय कहाँ है? नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक यानी नाबार्ड ने 12 जुलाई 2023 को अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बयालीसवां। तो राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक ने 12 जुलाई 2023 को अपना बयालीसवां स्थापना दिवस मनाया है। नाबार्ड का पूरा नाम है national bank for agriculture and rural development. इसकी स्थापना हुई थी 1982 में और इसका मुख्यालय कहाँ है? मुंबई में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जुलाई 2023 में रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह ने किस देश में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड यानी HAL के क्षेत्रीय कार्यालय का उद्घाटन किया है? और इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मलेशिया। तो जुलाई 2023 में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने मलेशिया देश में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड यानी HAL के क्षेत्रीय कार्यालय का उद्घाटन किया है।
रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह ने भारत और मलेशिया के बीच रक्षा औद्योगिक सहयोग को मजबूत करने के लिए कुआलालंपुर में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के क्षेत्रीय कार्यालय का उद्घाटन किया है। अब मलेशिया जो देश है इसकी राजधानी क्या है? कुआलालंपुर। और मलेशिया के प्रधानमंत्री कौन हैं? अनवर इब्राहिम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2023 में जीएसटी परिषद की 50वीं बैठक कहाँ आयोजित हुई है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, नई दिल्ली में। तो 2023 में जीएसटी परिषद की 50वीं बैठक नई दिल्ली में आयोजित हुई है। जीएसटी परिषद की इस बैठक में ऑनलाइन गेमिंग फर्मों पर 28% टैक्स लगाया गया है और कैंसर की दवा डिनुटुक्सिमैब और food for special medical purpose जैसे फर्मों उत्पादों को जीएसटी से छूट दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिकायत निवारण सूचकांक यानी जून 2023 में बड़े राज्यों की सूची में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर रहा है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, उत्तर प्रदेश। तो शिकायत निवारण सूचकांक में बड़े राज्यों की सूची में उत्तर प्रदेश राज्य शीर्ष स्थान पर रहा है। इस सूचकांक में उत्तर प्रदेश ने तिरसठ दशमलव नौ स्कोर के साथ रैंकिंग में शीर्ष पर है, जिसने 17,500 शिकायतों का निपटारा किया है। पूर्वोत्तर राज्यों में शीर्ष स्थान सिक्किम का है और केंद्र शासित प्रदेशों में शीर्ष स्थान लक्षद्वीप का है। अब उत्तर प्रदेश जो राज्य है इसकी राजधानी क्या है? लखनऊ। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन हैं? योगी आदित्यनाथ। उत्तर प्रदेश के राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिथुआनिया में भारत के नए राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? और इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, देवेश उत्तम। तो लिथुआनिया में भारत के नए राजदूत के रूप में देवेश उत्तम को नियुक्त किया गया है। लिथुआनिया यूरोप महाद्वीप के उत्तरी भाग में बाल्टिक सागर के किनारे स्थित एक देश है और इसकी राजधानी विल्नियस है और मुद्रा है यूरो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डेल टेक्नोलॉजीज और इंटेल ने भारत के किस राज्य में एआई स्किल लैब स्थापित करने के लिए समझौता किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, तेलंगाना। तो डेल टेक्नोलॉजीज और इंटेल ने भारत के तेलंगाना राज्य में एआई स्किल लैब स्थापित करने के लिए समझौता किया है।
इस पहल का उद्देश्य छात्रों को भविष्य के नौकरी बाजार के लिए आवश्यक विशेषज्ञता से लैस करना और उन्हें उद्योग के लिए तैयार करना है। अब तेलंगाना जो राज्य है इसकी राजधानी क्या है? हैदराबाद। तेलंगाना के मुख्यमंत्री हैं के चंद्रशेखर राव और तेलंगाना की राज्यपाल हैं तमिलसाई सौंदरराजन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे जून माह के लिए ICC player of the month पुरस्कार दिया गया है? और इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए वानिंदु हसरंगा। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये हैं वानिंदु हसरंगा और इन्हीं को जून माह के लिए ICC player of the month पुरस्कार दिया गया है। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद ने श्रीलंका के स्पिनर वानिंदु हसरंगा और ऑस्ट्रेलियाई महिला टीम की ऑलराउंडर एशले गार्डनर को जून में उनके शानदार प्रदर्शन के लिए प्लेयर ऑफ द मंथ पुरस्कार से के प्राप्तकर्ता के रूप में घोषित किया। अब कल की वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, हाल ही में अमा पोखरी योजना किस राज्य ने शुरू की है? और इस क्वेश्चन का सही आंसर था ऑप्शन ए उड़ीसा। तो हाल ही में अमा पोखरी योजना उड़ीसा राज्य सरकार ने शुरू की है। और अब आपके लिए आज का क्वेश्चन है, बैडमिंटन टूर्नामेंट कनाडा ओपन 2023 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? और इस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। अगर आपको ये वीडियो आज की हेल्पफुल लगी हो तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर करना। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो चलिए चलते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।